स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Maths with Ravilogy में। आज हम प्रश्नावली 5.3 कक्षा 8 की वो पढ़ेंगे और उसका पहला सवाल करेंगे कि पहले सवाल में दिखा रखा है अपने से इन प्रयोगों में आप जो परिणाम देख सकते हैं उन्हें लिखने हैं आपको। तो परिणाम क्या है वो आपको लिखने हैं। पहिए को घुमाएंगे तो ए आ सकता है, ठीक है, बी आ सकता है, सी आ सकता है और डी आ सकता है। तो ये चारों ही परिणाम आ सकते हैं। दूसरा सवाल है आपका इसका, दो सिक्कों को एक साथ उछालना। तो एक सिक्के को उछालने पर क्या क्या आ सकता है, तो हेड आ सकता है और टेल आ सकता है। जब दूसरे सिक्कों को भी उछाला जाएगा तो उस पर भी क्या आ सकता है, हेड आएगा या फिर टेल आएगा, ठीक, ये परिणाम ही आ सकते हैं। तो अब क्या करना है आपको कि दो सिक्कों को उछाला जा रहा है तो आपको पता है कि परिणाम दो दो साथ एक साथ प्राप्त होंगे, तो या तो हेड आ सकता है या टेल आ सकता है, या एक पे हेड आ गया एक पे टेल आ गया, इस प्रकार से ना, या फिर टेल आ सकता है हेड आ सकता है, ठीक है, दो परिणाम हो गए। फिर जरूरी नहीं है कि हेड हेड भी आ सकता है और टेल टेल भी आ सकता है। तो इस प्रकार इसके ये चार परिणाम प्राप्त हुए। ये चारों ही परिणाम दो सिक्कों को जब उछाला जाएगा तब हमें प्राप्त होंगे, ठीक है। अब दूसरा सवाल करते हैं। दूसरे सवाल में हमसे पूछा गया कि जब एक पासे को फेंका जाता है तब निम्नलिखित प्रत्येक घटना से प्राप्त होने वाले परिणाम को लिखिए। ये चारों सवालों के जवाब आपको देने हैं। तो सबसे पहले पासे के बारे में आपको थोड़ा बहुत पता है। पासा होता है एक माचिस के जैसा, यूँ समझ लीजिए, और आपने देखे भी होंगे पासे जिस पर संख्याएं लिखी होती है। लूडो के अंदर पासा होता है वैसा समझ लीजिए। उस पर क्या क्या परिणाम आ सकते हैं, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, ये छः ही संख्याएं हो सकती है। तो इनसे ज़्यादा संख्या दूसरी नहीं होगी। अब हमसे एक एक करके सवाल क्या पूछा है वो हम देखते हैं। तो सबसे पहला सवाल है इसका कि एक अभाज्य संख्या, आपको पता है अभाज्य संख्या कौन सी होती है, ऐसी संख्याएं जिसमें स्वयं और एक के अलावा किसी संख्या का भाग नहीं जाता हो, ठीक है। तो वो संख्याएं कौन सी होगी, एक से छः लग छः तक है ना, वो बतानी है आपको। तो वैसी संख्याएं क्या क्या होगी, दो हो सकती है क्योंकि दो के अंदर एक का जाता है या फिर दो का जाता है, फिर तीन हो सकती है, ठीक है, और क्या हो सकती है, चार नहीं हो सकती, फिर पाँच हो सकती है। तो ये तीनों ही संख्याएं होगी अभाज्य संख्या, है ना। पहला का आंसर लिख लेना दो, तीन और पाँच। नेक्स्ट है कि एक अभाज्य संख्या नहीं प्राप्त होना, यानी कि अभाज्य संख्या तो मैंने बता दिया आपको नहीं कौन कौन सी, तो एक अभाज्य संख्या नहीं है और दो तो है, तो दो नहीं लिखेंगे, तीन भी नहीं लिखेंगे, फिर लिखेंगे चार, चार के अंदर दो का भी जाता है और चार का भी जाता है, एक का भी जाता है, तो ये अभाज्य संख्या कैसे हो सकती है। फिर लिखेंगे हम छः, ठीक है, तो एक, चार, छः, ये तीनों ही संख्याएं हो सकती है, है ना। तो ये इसके परिणाम लिख लेंगे। दूसरे का पहला सवाल है कि पाँच से पाँच से बड़ी एक संख्या, तो पाँच से बड़ी एक संख्या क्या है, छः है, बस आपको पता है इतना। फिर नेक्स्ट है कि पाँच से बड़ी संख्या नहीं, तो पाँच से बड़ी संख्या कौन सी नहीं है, तो पाँच से बड़ी संख्या कौन कौन सी नहीं, एक दो तीन चार और पाँच। पाँच से बड़ी नहीं है ये, पाँच से छोटी है, तो क्या करेंगे, एक से लगाकर एक हो जाएगा, दो तीन चार और पाँच, ये पांचों संख्याएं आप यहाँ पे इसमें लिख लेंगे। तीसरा सवाल है ज्ञात कीजिए। पहला सवाल है कि प्रश्न फर्स्ट ए में सूचक डी पर रुकने की प्रायिकता क्या है। देखते हैं हम, जैसा कि सवाल में बताया गया है कि डी पर रुकने की प्रायिकता क्या है, तो मैंने आपको बताया है कि पाँच आ सकते हैं ना, पाँच परिणाम हो सकते हैं टोटल, तो टोटल परिणामों की संख्या पाँच है और डी कितना है, डी तो एक है, तो एक बटा पाँच आएगा, केवल एक बटा पाँच आंसर इसका लिख लेना है आपको, ठीक है। तीसरे का बी है कि अच्छी प्रकार से फेंटी हुई बावन ताशों की एक गड्डी में एक इक्का प्राप्त करने की, तो आपको पता है कि ताश में टोटल पत्ते कितने होते हैं, बावन, ठीक है। इक्के कितने होते हैं उसमें, इक्के होते हैं चार, तो चार इक्के, तो अपन क्या लिखेंगे, चार बटा बावन लिखेंगे, तो चार बटा बावन लिखेंगे तो चार से इसको काट दो, चार एकम चार ऊपर एक बार, है ना, ऊपर एक से कटेगा एक बार ही होगा, फिर नीचे चार एकम चार एक बार, और फिर यहाँ पर एक बच जाता है चार तिया बारह, तो आंसर क्या बना, एक बटा तेरह, ठीक है, ये इसका आंसर है, यहाँ तक कर लेंगे। फिर आपका इसका सी वाला सवाल है, इसमें हमसे पूछा गया है कि एक लाल सेब प्राप्त करने की प्रायिकता दी हुई आकृति में, इस आकृति को देखकर आपको बताना है। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, सबसे पहले आप लिखेंगे कि टोटल कितने हैं, तो टोटल परिणाम क्या है, सात परिणाम है टोटल, है ना, कि सात परिणाम टोटल है। अब इसमें रेड, तो रेड कितने हैं, आर बराबर आप लिखेंगे, इसमें आर आ रहे हैं अपने चार, तो ऊपर लिख देंगे चार, तो क्या आंसर बनेगा, चार बटा सात इसका आंसर बनेगा। ओके, चौथा सवाल है कि दस पृथक पर्चियों में से जिन पर एक से दस तक गिनती लिखी हुई है, एक पर्ची पर एक संख्या उन्हें एक बॉक्स के अंदर रखकर अच्छी प्रकार से मिला लिया जाता है, तो बॉक्स के अंदर से बिना देखे पर्ची को निकाला जाता है। तो इन सब की प्रायिकता बतानी है आपको। तो एक चीज़ आपको पता चल गई क्या लिख रखा है, उन संख्याएं क्या लिख रखी है, एक से लगाकर दस तक संख्याएं लिख रखी है। तो लिखी है इसमें पहला सवाल इसमें कि संख्या छः प्राप्त करना, तो संख्या छः प्राप्त करना मतलब छः संख्या ही नहीं, नंबर ऑफ संख्या नहीं है, छः नंबर की संख्या यानी कि छः। तो संख्या छः प्राप्त करना एक संख्या ही है छः तो, और टोटल परिणाम कितने हैं दस, तो क्या आएगा एक बटा दस, ठीक है। आप ढंग से इसका आंसर लिख लेंगे, इसका आंसर बनेगा एक बटा दस। दूसरा सवाल, दूसरा सवाल में हमसे पूछा गया है कि छः से छोटी एक संख्या प्राप्त करना, छः से छोटी संख्या कितनी है, तो एक है, दो है, तीन, चार और पाँच, ठीक है, पांच संख्याएं बन रही है। तो पांच संख्याएं मतलब ऊपर लिखेंगे पाँच, और टोटल संख्या कितनी है दस, काट लो पाँच एकम पाँच एक बार और पाँच दूनी दस, तो आंसर क्या है एक बटा दो आया आंसर, ठीक है, एक बटा दो आंसर आता है इसका। फिर नेक्स्ट छः से बड़ी संख्या प्राप्त करना। छः से बड़ी कौन है? तो छः से बड़ी है सात है, है ना, सात है, आठ है, नौ है और दस है। तो कितनी संख्या होगी छः से बड़ी? चार हो गई। और कुल परिणाम कितने हैं? दस है। अब काट लो इसको, दो और नीचे पाँच से कटेगा तो कितना है? दो बटा पाँच आंसर आ गया इसका। फिर नेक्स्ट है कि एक अंक की एक संख्या, एक अंक की संख्या कैसे निकालेंगे? तो आपको पता है एक से लेकर नौ तक संख्या में एक ही अंक आता है, लेकिन दस के अंदर क्या होता है? दो अंक बन जाते हैं। तो इसको छोड़कर कितने अंक होंगे? नौ अंक होंगे। तो इसको छोड़कर कितने अंक होंगे? नौ अंक होंगे। तो नौ बटा दस लिख देंगे। टोटल दस तो है और नौ अंक हो सकते हैं। तो ये इसका आंसर हो गया नौ बटा दस। पांचवा सवाल है कि यदि आपके पास तीन तो हरे त्रिजखंड, एक नीला और एक लाल त्रिजखंड है वाला एक घूमने वाला पहिया है, तो एक हरा त्रिजखंड प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है? ऐसा त्रिजखंड प्राप्त करने की प्रायिकता क्या है जो नीला ना हो? आपको दो प्रश्न पूछे हैं तो दोनों के एक एक करके हम सवाल के आंसर देते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, टोटल परिणाम लिखेंगे। टोटल परिणाम क्या आता है, तो क्योंकि टोटल परिणाम से हम निकाल पाएंगे कि उस, उसमें से कितने क्या आ रहे हैं। तो तीन तो अपने पास क्या है, हरे त्रिजखंड है, एक नीला और एक लाल, तो टोटल कितना हो गए? पाँच हो गए। ठीक है, टोटल पाँच हो गए। तो आपको पता चल गया कुल परिणाम कितने हैं, पाँच, यानी कि जो भी परिणाम आएगा वो पाँच से ही आएगा। ठीक है, इतना पता चल गया। अब एक सवाल पूछा है कि इसमें हरा त्रिजखंड प्राप्त करने की प्रायिकता, तो हरा कहाँ पे लिखा है? तीन हरे लिखे हुए, तो तीन तो हरे हैं, तीन हरे हैं और कुल परिणाम कितने हैं? कुल परिणाम पाँच है, तो तीन बटा पाँच लिख देंगे, सीधा सा फंडा है। अब दूसरा सवाल क्या पूछा है कि ऐसा त्रिजखंड प्राप्त करने की प्रायिकता जो नीला न हो, तो नीले कितने हैं इसके अंदर? नीला तो एक ही है भाई, नीला तो एक ही है, तो एक नीला है तो टोटल परिणाम कितने हैं? पाँच है, और उसमें एक नीला है तो निकाल लेंगे उसको, कितना बचा? चार बचा, लेकिन कुल परिणामों की संख्या कितनी है? पाँच है, तो क्या बना? चार बटा पाँच, क्योंकि टोटल परिणाम तो पाँच है, नीला तो नीला को खुद को निकाल दो, फिर तो हरा और लाल ही बचा, तो फिर चार बटा पाँच, इस प्रकार से। अब इस सवाल को पढ़ेंगे छठे वाले को। इसमें लिखा है कि प्रश्न संख्या दो के अंदर दी हुई घटनाओं की प्रायिकता लिखनी है आपको। तो हम दो वाले में सवाल में चलते हैं। तो पहला सवाल इसका कि एक अभाज्य संख्या, तो मैंने बताया कि अभाज्य संख्या कितनी बताई थी मैंने आपको, दो है ना, दो बताई थी, एक एक तीन बताई थी और एक पाँच बताई थी। ठीक है, ये बताई थी। जब पासे को घुमाया जा रहा है तो पासे में टोटल कितने होंगे, छः परिणाम प्राप्त होंगे, तो कुल परिणामों की संख्या तो छः होगी और उसमें से तीन अपने पास अभाज्य संख्या है, तो हम क्या लिखेंगे, तीन बटा छः लिखेंगे। तो इसको क्या कर लेंगे फिर एक बटा दो। ठीक है भाई, तीन बटा छः लिखा है तो इसको काट लोगे, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तो आंसर क्या बना, एक बटा दो बना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर दूसरा सवाल है अपने कि एक अभाज्य संख्या नहीं होना, तो मैंने आपको बताया था कि अभाज्य संख्या नहीं होना मतलब वो भी कितनी, तीन ही थी, क्योंकि एक और फिर चार और छः, तीन ही संख्याएं थी। तो यहाँ कितना आ जाएगा, तीन बटा छः आ जाएगा, और यहाँ भी क्या बनेगा, एक बटा दो बनेगा। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। फिर नेक्स्ट, पाँच से बड़ी एक संख्या, तो पाँच से बड़ी कितनी थी, एक ही थी संख्या, और भाई एक संख्या ही बड़ी थी केवल छः, और टोटल परिणाम कितने हैं, छः, तो कितना आ गया, एक बटा छः। फिर इसका बी वाला, पाँच से बड़ी संख्या नहीं, तो पाँच से बड़ी संख्या कितनी नहीं थी, एक पाँच से छोटी है, दो, तीन, चार और पाँच, ये सब पाँच से छोटी है। अब ये कितनी संख्या है, पाँच संख्याएं हैं, तो टोटल संख्याएं तो हो गई पाँच इनकी, और कुल परिणाम कितने थे, छः, तो आंसर क्या आ गया, पाँच बटा छः, इसका आंसर आ गया। ठीक है, यहाँ तक ये चीज़ आपको समझ में आ गई। मैंने आपको पूरी प्रश्नावली को सोल्व करा दिया है। अब इसमें जो भी आपको डाउट आ रहा है वो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं कि ये बात चीज़ आपको समझ में नहीं आई। और हाँ, सबसे बड़ी बात कि प्रायिकता का मतलब क्या होता है, ये एक तरीके से प्रश्नावली प्रायिकता के ऊपर ही थी, है ना। और प्रायिकता का मतलब भी मैंने आपको बताया था कि नीचे तो टोटल परिणाम आएंगे, है ना, कुल परिणाम। मैं आपको इसका सूत्र बता देता हूँ। प्रायिकता का सूत्र क्या होता है, एक घटना की प्रायिकता क्या है, तो घटना को बनाने वाले परिणामों की संख्या, जो घटना में पूछे जा रहे हैं वो परिणामों की संख्या बटे हुए प्रयोग के परिणामों की कुल संख्या। जब कुल संख्या होना तो टोटल, टोटल परिणाम क्या बन रहे उसके बारे में, तो क्या लिखेंगे, कुल परिणाम बटे हुए जो हमसे पूछा जा रहा है उस परिणाम की संख्या। ठीक है, कुल परिणाम नीचे आएगा। तो यह है प्रायिकता की परिभाषा। I hope कि यहाँ तक आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। और हाँ, सबसे बड़ी बात कि आपको ये सारी चीज़ें फ्री में उपलब्ध हो रही है, तो इसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएं और वीडियो को बार-बार समझ में नहीं आए तो बार-बार देखें उसको, और अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करें, क्योंकि नॉलेज को शेयर करने से नॉलेज बढ़ता है। और आपको आपकी जिस सब्जेक्ट की वीडियो देखनी है, इंपॉर्टेंट बोर्ड से रिलेटिव प्रश्न उत्तर आपको देखने हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें और वहाँ पर देखें कि आपके लिए बहुत सारी चीज़ें हमने बहुत सारी वीडियो बना रखी है और बोर्ड से रिलेटिव इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपके लिए बता रखी है। और हम समय-समय पर बोर्ड से जो जानकारी अपडेट होती है हम आपको वीडियो बनाकर देते रहते हैं, तो वो भी आप देख सकते हैं। अब हम मिलते हैं अगली वीडियो में इसी उत्साह के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखेंगे। जय हिंद।